हेलो दोस्तों, आज हम कुछ ऐसे tips देखने वाले हैं जिनको रोजाना सिर्फ पाँच मिनट आजमाकर आप अपनी पूरी बॉडी के फैट को कम कर सकते हैं। आजकल देखा जाता है कि ज्यादातर लोग अपने बढ़े हुए वजन की वजह से परेशान रहते हैं और अक्सर वजन कम करने के लिए अलग अलग तरीके अपनाते हैं। कुछ लोग रोजाना एक्सरसाइज करते हैं, जबकि कुछ लोग हेल्दी डाइट लेना पसंद करते हैं, लेकिन तब भी वो अपना वजन आसानी से कम नहीं कर पाते। तो दोस्तों, अगर आप भी अपना वजन कम करना चाहते हैं तो आपको एक्सरसाइज के साथ साथ कुछ जरूरी चीजों का भी ध्यान रखना पड़ेगा, ताकि आपकी बॉडी से वजन कम होने के साथ साथ फैट भी कम हो जाए और आपकी बॉडी फिर से अच्छी शेप में आ जाए। तो दोस्तों, अगर आप भी अपना वजन कम करना चाहते हैं और एक्सरसाइज के साथ साथ और भी जरूरी चीजें अपनाना चाहते हैं जिससे आप अपना वजन आसानी से कम कर पाएं, तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आज हम आपको कुछ ऐसी ही tips बताने वाले हैं जिससे आप अपना फैट बर्न कर सकते हैं और अपनी बॉडी को एक अच्छी शेप में लेके आ सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि वो tips कौन कौन सी हैं और आप उनको कैसे आजमा सकते हैं। नंबर वन, रात को सोने से पहले ही ये सोच लें कि आप सुबह उठकर क्या खाएंगे। दोस्तों, देखा जाए तो पूरे दिन में नाश्ते को सबसे जरूरी मील माना जाता है, क्योंकि नाश्ते से आपको पूरे दिन के लिए एनर्जी मिलती है और साथ ही पूरा दिन काम करने की ताकत भी मिलती है। और रात भर खाली पेट रहने के बाद नाश्ता करना बहुत जरूरी है, क्योंकि ऐसा ना करने से आप थका हुआ और इरिटेटेड भी महसूस करने लगेंगे और साथ ही आप अपने पूरे दिन का काम भी ठीक से नहीं कर पाएंगे। और ब्रेकफास्ट के बारे में अगर आप एक रात पहले ही सोच लेंगे या उसके लिए आप रात में ही तैयारी करके रखेंगे तो अगले दिन ब्रेकफास्ट बनाना और खाना आपके लिए ज्यादा आसान रहेगा, क्योंकि अक्सर देखा जाता है कि ज्यादातर लोग सुबह उठकर कुछ भी बना के खा लेते हैं। वो ये नहीं सोचते कि वो जो खा रहे हैं वो हेल्दी है या नहीं, उनको उससे कुछ अच्छे न्यूट्रिशंस मिलेंगे या नहीं। ज्यादातर लोग सुबह के समय काफी जल्दी में रहते हैं, इसलिए हेल्दी नाश्ता नहीं कर पाते। इसके बजाय अगर आप रात को सिर्फ पांच मिनट निकालकर अपने नाश्ते की तैयारी करके रखेंगे तो आप सुबह उसे आसानी से बना के खा पाएंगे और आपको उसके लिए ज्यादा सोचना भी नहीं पड़ेगा। जैसे आप ओट्स या साबूदाना या दलिया रात में भिगो कर रख सकते हैं, या फिर आप कुछ फ्रूट्स या सब्जियां रात को ही काट के फ्रिज में रख सकते हैं जो सुबह आपको इस्तेमाल करनी हो, फिर सुबह सुबह उसे जल्दी बना के खा सकते हैं। ऐसे में सुबह सुबह ये चीजें काफी जल्दी भी बन जाती हैं, जिससे आपका काफी समय बच जाता है और साथ में आप हेल्दी खाना भी खा पाते हैं जो आपकी सेहत के लिए अच्छा रहता है। नंबर टू, आपको जब भी समय मिले वॉक जरूर करें। दोस्तों, हमारी सेहत के लिए वॉक करना काफी अच्छा माना जाता है, लेकिन देखा जाता है कि जब से ऑनलाइन काम ज्यादा शुरू हो गया है तब से ज्यादातर लोग अपना पूरा दिन एक ही जगह पर बैठे-बैठे बिता देते हैं और चलना फिरना काफी कम कर देते हैं, जिसका असर उनकी सेहत पर भी पड़ता है। इसलिए आपको रोजाना सुबह-सुबह उठकर थोड़ी देर के लिए वॉक जरूर करना चाहिए और अगर आप ऐसा नहीं कर पा रहे हैं तो आप ये पूरे दिन में जब भी आपको समय मिले कर सकते हैं। काम करते करते भी कोशिश करें कि बीच-बीच में थोड़ा ब्रेक लें और उसमें वॉक करें। इसके अलावा आप काम से फ्री होने के बाद दोपहर या शाम को भी पार्क में अच्छी वॉक के लिए जा सकते हैं। अगर आप फिजिकली एक्सरसाइज करने का अपना रूटीन नहीं बना पा रहे हैं तो आप वॉकिंग से ही इसकी शुरुआत कर सकते हैं।
आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस ये कोशिश करें कि आप जो भी काम कर रहे हो, हर आधे घंटे के बाद थोड़ा ब्रेक ले लें और उस ब्रेक में पाँच मिनट के लिए वॉक कर लें और फिर से अपना काम करने में लग जाएँ। सिर्फ़ इतना ही अगर आप करने लग जाएँगे तो आपको खुद ही अपने शरीर में फ़र्क दिखने लगेगा और आपका शरीर इससे एक्टिव भी होगा और आगे जाके आप अपना वर्कआउट रूटीन भी काफ़ी आसानी से शुरू कर पाएँगे। और दोस्तों, ये करना भी काफ़ी आसान है क्योंकि आप काम करते करते बीच में पाँच मिनट तो आसानी से निकाल ही सकते हैं, क्योंकि इससे ज़्यादा समय तो आप अपना फ़ोन देखने में ही लगा देते हैं। बस, उस समय को आपको फ़ोन देखने के बजाय वॉक करने में लगाना है। नंबर थ्री, एक्सरसाइज करने से पहले कॉफ़ी लें। दोस्तों, अक्सर देखा जाता है कि जिम ट्रेनर्स और बड़े बड़े सेलिब्रिटीज वर्कआउट से पहले पाँच मिनट निकालकर कॉफ़ी लेते हैं और इसे वो अपने प्री वर्कआउट ड्रिंक के रूप में लेते हैं। तो दोस्तों, आप भी अपनी डाइट में खासकर एक्सरसाइज से पहले कॉफ़ी को शामिल कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों, वज़न कम करने के लिए कॉफ़ी काफ़ी अच्छी मानी जाती है और इसके काफ़ी सारे फ़ायदे भी हैं। जैसे कॉफ़ी आपकी बॉडी में जाके काफ़ी अच्छे हार्मोन्स रिलीज़ करती है, जिससे आपको पूरे वर्कआउट के दौरान अच्छी एनर्जी और सपोर्ट मिलता है। साथ ही इससे आपका पेट ज़्यादा देर तक भरा रहता है और आपको बार बार भूख नहीं लगती। साथ ही इसमें कैलोरीज भी काफ़ी कम होती हैं और ये आपको फिट और एनर्जेटिक रखता है। इसलिए दोस्तों, आप एक्सरसाइज करने से पहले पाँच मिनट निकालकर कॉफ़ी ले सकते हैं और साथ ही इसे अपने डेली रूटीन में शामिल कर सकते हैं ताकि आप कुछ भी अनहेल्दी चीज़ें खाने से बचें और साथ ही आप अच्छे से एक्सरसाइज भी कर पाएँ और एक्सरसाइज के बाद भी आपको ज़्यादा थकान महसूस नहीं होगी और साथ ही आपका माइंड भी फ्रेश रहेगा। तो दोस्तों, आप एक बार ये तरीका ज़रूर आजमा कर देखें और आपको फ़ायदा होगा, ये पक्का है। नंबर फोर, कुछ अच्छे सेंस लेने की कोशिश करें। दोस्तों, स्टडी में ये बात भी प्रूफ हुई है कि अगर आप अच्छी स्मेल्स लेते हैं तो उससे भी आपका वज़न कम हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, इसमें आप सिनेमन, ग्रेप सीड्स और पेपरमिंट की स्मेल शामिल कर सकते हैं, क्योंकि इनकी स्मेल से आपका माइंड रिलैक्स होता है और साथ ही आपका स्ट्रेस लेवल भी कम होता है, जिससे आप आसानी से अपना वज़न कम कर पाते हैं और साथ ही आपकी क्रेविंग को भी कम करने का काम करता है और आप बीच बीच में जंक फ़ूड या अनहेल्दी फ़ूड खाने से बचते हैं। जैसे कि आप चाहें तो एक किशमिश लें और उसे अपने दांतों के बीच में रख के धीरे धीरे देर तक चबाते रहें और साथ ही उसका टेस्ट लेने की भी कोशिश करें। और देखना, ऐसा करने से आपका माइंड रिलैक्स होगा और आपको भूख भी कम लगेगी। क्योंकि दोस्तों कुछ कुछ खाने की चीज़ें ऐसी होती हैं जिनमें गाबा न्यूरोट्रांसमीटर पाया जाता है। इनको लेने से आपकी क्रेविंग्स कम होती हैं, आपका स्ट्रेस भी कम होता है, जिससे माइंड शांत रहता है और साथ ही आपके डाइजेशन को भी धीरे करता है, जिससे आप कम खाना खाते हैं। आप चाहें तो ऐसी चीज़ों को अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी कुछ आसान सी tips जिनको रोज़ाना सिर्फ़ पाँच मिनट आजमाकर आप अपना वज़न आसानी से कम कर सकते हैं और साथ ही अपनी पूरी बॉडी के फैट को भी बिल्कुल गायब कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। हमें उम्मीद है कि आप इन सभी tips को ज़रूर फॉलो करेंगे। साथ ही हमें अपनी राय कमेंट करके ज़रूर बताएँगे। इसके अलावा अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा और आप हफ़्ते में दो बार एंटरटेन होना चाहते हैं तो हमारे चैनल हेल्थ एंड Joy को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन प्रेस करना न भूलें ताकि आपको लगातार हमारे चैनल से जुड़े सभी अपडेट्स मिलते रहें। तब तक के लिए धन्यवाद।